हलो दोस्तो देख वर्ल के फोटोग्रफी बेसिक्स में आपका स्वागत है तो दोस्तो आज हम बात करेंगे एक्सपोजर ट्राइंगल के तीसरे पिलर यानी ISO के बारे में दोस्तो इससे पहले हमने शटर स्पीड और एपर्चर के बारे में वीडियो बना दिया है उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और दोस्तो आईएसो के बारे में जानने के लिए हमारे चाल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एंड तक देखें दोस्तो आईएसो का फुल फॉर्म होता है International Organization of Standardization दोस्तो वैसे तो इसका फुटाग्रफी से कोई लेना देना नहीं है पर 1974 में दो फुटाग्रफी स्टैंडर्स ASA और DIN को इससे जोड़ दिया गया तब ही दोस्तो इन दोनों स्टैंडर्स को कमबाइन करके ISO नाम दे दिया गया पहले के जमाने में अगर आपने कभी फिल्म के रोल्स खरीदे होंगे कोडक के रोल्स खरीदे होंगे तो उसमें लिखा हुआ होता था 100, 200, 400, ये 800 ये लिखा होता था वो ISO सेटिंग ही होती थी प्री ISO सेटिंग होती थी रोल्स में पर दोस्तो आज कल सब डिजिटल हो गया है इसलिए हर एक डिजिटल कैमरा में हर एक DSLR में आपको 100 से लेके 6400 तक ISO मिल जाता है अब बात करते दोस्तो ISO फोटोग्रफी में क्या एफेक्ट डालता है दोस्तो ISO आपके फोटोग्राफ को आपके इमेज को बहुत जादा ब्राइट बनाने के काम आता है जैसे कि जो एपर्चर होता है वो पर्टिकुलर उसी एरिया को ब्राइटन अप करता है जहाँ पे लाइट पड़ती है पर दोस्तो ISO पूरे के पूरे फ्रेम को ब्राइटन अप कर देता है जबरदस्ती करे पर जरूर कर देता है दोस्तो मान लीजिए आप रात को फोटोग्रफी कर रहे है पर आपके पास ट्राइपॉड नहीं है इसलिए आप शटर को ज़ादा देर तक खोल नहीं सकते शटर स्पीट को बहुत ज़ादा कम नहीं कर सकते दूसरी चीज आपके कैमरा का एपरेचर भी बहुत ज़ादा नहीं खुलता है मान लीजिए 3.5 तक ही खुल पाता है तो दोस्तो अब ज़ादा एपरचर नहीं कुल सकते तो दोस्तो आपको आपकी शटर स्पीड भी ऐसी रखनी पड़ेगी कि फोटो बलर ना आए हाथ से इजी ली खिच जाए और दोस्तो एपरचर भी आपको 3.5 से आप ज़ादा नहीं खोल सकते और दोस्तो ये दोनों सेटिंग करने के बाद भी आपकी फोटो अंधेरी आ रही है आपकी फोटोग्राफ में लाइट नहीं आ पा रही है जो आपजेक्ट आप खीचना चाते है वो क्लियरली नहीं आ पा रहा है तब दोस्तो आपके पास आप्शन आता है ISO का जब दोस्तो एक फोटोग्राफर के पास कोई और आप्शन नहीं होता तब वो ISO का इस्तमाल करता है 100, 200, 400, 800 से 6400 तक ISO जा सकता है दोस्तो जितनी लाइट 200 ISO पे आती है 400 ISO पे लाइट उससे डबल हो जाती है कोई भी सिचुएशन हो कितना भी अंधेरा हो ISO बढ़ाने पर ISO लाइट को इंक्रीस कर देता है ISO लाइट सेंसिटिविटी के लिए जाना जाता है वो लाइट में बहुत जादा सेंसिटिव होता है और लाइट को बढ़ा देता है पर दोस्तो फिर भी फोटाग्रफर्स इसको लास्ट आप्शन क्यों बोलते है जब इतना अच्छा काम करता है ISO लाइट को इतना बढ़ा देता है तो ये लास्ट आप्शन क्यों है क्यूंकि दोस्तो आईएट सो बढ़ाने पे आपके फोटोग्राफ में ग्रेंस आ जाते है जिससे की इमेज खराब हो जाती है इमेज में आपको जैसी क्लियारिटी चाहिए वो क्लियारिटी नहीं आ पाती है इमेज की क्वालिटी खराब हो जाती है आप जितना ISO इंक्रीज करोगे फोटो में उतने जादा ग्रेंस आएंगे इसमें एडिटिंग में भी बहुत जादा दिक्कत होती है जैसे आप ISO बढ़ा के कोई फोटो खीचे उसको फोटोशॉप में लेके गए एडिट करने के लिए तो दोस्तो अब फोटोशॉप में अगर एक्स्पोजर बढ़ाओगे कॉंट्रास बढ़ाओगे, कम करोगे, कुछ भी करोगे ग्रेंस और उभर के आ जाएंगे दोस्तो तब ही कहते हैं जब आप एपर्चर और शटर स्पीट से खेल के एक अच्छी फोटो नहीं की सकते, लाइट नहीं बढ़ा सकते तब ही आप ISO का इस्तमाल करें वरना ISO को हमेशा मिनिमम रखे, 100 पे रखे तो दोस्तो हम यह उमीद करते हैं कि आपको ISO के बारे में भी पता लग गया होगा और ऐसे फोटोगरफी से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, जय हिन दोस्तो